नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल रिव्यू बाजार में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुपरेश्टार सलमान खान की फिल्म भारत के अपडेटेड बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में इसी के साथ दोस्तों हम लोग जानने वाले हैं गेम और का बॉक्स ओफिस कलेक्शन फिल्म देदे प्यार दे का बॉक्स ओफिस कलेक्शन और इस अपते रिलीज होने वाली मच अवेटेड फिल्म कबिर सिंग का एडवांस बॉक्स ओफिस रिपोर्ट और दोस्तो इस film का first day box office production तो चले दोस्तो शुरुआत करते हैं देखते रहेगा पूरा वीडियो तो दोस्तो सब सब पहले हम लोग याँ पर बात कर लेते हैं गेम और फिल्म के box office collections के बारे में जो कि एक action thriller horror film है बता दोस्तो कि इस film के lead में आपको दिखाई दी है तापसी पन्नू महीं दोस्तो इस film को direct क्या है अश्विन सर्वनन ने box office collections की बात की जाए तो दोस्तो इस film को all hour idea में लगबग 1100 screens पर रिलिस किया गया था और इस film ने अपने पहले दिन all hour India से कमाय थे लगबग 2 करोड रुपे जी हाँ दोस्तो आपको बता दे कि इस film ने सिर्फ हिंदी भाशा से ही अपने पहले दिन कमाय थे 38 लाख रुपे तमिल से दोस्तो इस film ने कमाय थे लगबग 30 लाख रुपे मैं दोस्तो तेलगू से भी इस फिल्म का कलेक्शन लगबग 30 लाग रुपे का था इस तरह से दोस्तो इस फिल्म ने नेट बॉक्स ओफिस पर तो कमा लिये थे लगबग 1 करोड 20 लाग रुपे मुझे दोस्तो इस फिल्म का ग्रोज बॉक्स ओफिस कलेक्शन लगबग था 2.30 लाख रुपे का बता दे आपको कि इस फिल्म को 5 दिन कंप्लेट हो चुके है और दोस्तो इस फिल्म ने 5 दिनों में इंडिया में नेट बॉक्स ओफिस पर कमा चुकी है 7.15 लाख रुपे ग्रोज बॉक्स ओफिस पर दोस्तो ये फिल्म कमा चुकी है 8.70 लाख रुपे मुझे दोस्तो वर्ल्ड वाइट बॉक्स ओफिस कलेक्शन इस फिल्म का रहा है 9 करोड 50 लाख रुपे बजट दोस्तो इस फिल्म का लगबग 20 करोड रुपे का बता जा रहा है इस कारण से दोस्तों ये फिल्म एंडियन बॉक्स ओफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हो चुकी है बात करें दोस्तों यहाँ पर दूसरी फिल्म यानि कि देदे प्यारदे के बॉक्स ओफिस कलेक्शन्स के बारे में जिसे कि रिलिज किया गया था 17 मैं को बताया दोस्तों कि ये फिल्म भी इस साल की मच अवेटेट फिल्म थी जिसके लीड में आपको अज़े देवगन, तबू और रकुल पृत नजर आई है बॉक्स ओफिस कलेक्शन्स की बात करें, तो दोस्तों इस रॉमेंटिक ड्रामा फिल्म को अलवर इंडिया में लगबख 30,000 स्क्रिंस मिली थी और इस फिल्म ने अपने फॉस्ट वीक में कमा लिये थे लगबख 61,500,000 रुपे दोस्तों अभी तक के कलेक्शन्स की बात करें, तो इस फिल्म का ये अपना पांचवा हफ्ता चल रहा है और दोस्तों पांचवे हफ्ते में भी ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर काफी अच्छी कमाई कर रही है जी हाँ दोस्तों आपको बता दे कि ये फिल्म अभी तक एडिया में नेट बॉक्स ओफिस पर कमा चुकी है 104 करोड, सहाट लाक रुपे वोई दोस्तों इस फिल्म का जो इंडिया ग्रोस बॉक्स ओफिस कलेक्शन है वो रहा है लगबग 128 करोड रुपे का अवरस से दोस्तों इस फिल्म ने कमा है लगबग 16 करोड रुपे इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म वल्डवाइट बॉक्स ओफिस पर अभी तक कमा चुकी है 144 करोड रुपे बतारा दोस्तों आपको कि इस फिल्म का जो बजट है वो लगबग 75 करोड उपे का है इस हिसाब से ये फिल्म All Our India में हो चुकी है सुपर हिट मैं दोस्तों Worldwide Box Office पर भी ये फिल्म हो चुकी है हिट आपको दोस्तों ये फिल्म कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों अब हम लोगें आपर बात कर लेते हैं इस अपते की मच अवेटेट फिल्म कबीर सिंग के Box Office Prediction और Advanced Booking के बारे में तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कबीर सिंग इस साल की मच अवेटेट फिल्म है जिसके लीड में आपको दिखाए देने वाले हैं यहाँ पर शाहित कपूर और कियारा अडवानी दोस्तों बता दे कि यह फिल्म एक तेलगू Blockbuster फिल्म अरजुन Reddy की रिमेक है जिसके हिंदी में कबीर सिंग के नाम से बना आगा है अगर बात करें दोस्तों इस फिल्म के बारे में तो दोस्तों इस फिल्म में शाहित कपूर एक सरजन का किरदार निभा रहे हैं और दोस्तो इस फिल्म को लेकर यूथ के बीच में काफी अच्छा बस देखने को मिल रहा है जी हाँ दोस्तो आपको बता दे कि इस फिल्म ने अभी तक एडवांस बुकिंग से कमा चुकी है साधे चार करोड रुपे जो कि शाहित कपूर की किसी फिल्म के लिए काफी अच् पंद्रा करोड रुपे बता दोस्तो कि इस फिल्म को लेकर ओडियंस के बीच में काफी अच्छा बस देखने को मिल रहा है लेकिन दोस्तो इस फिल्म के लिए एक नेगटिव पॉइंट ये भी है कि ये फिल्म दो गंटे और बावन मिनिट की है मोई दोस्तो इस फिल्म को लाइफ टाइम की तो ये फिल्म लाइफ टाइम बॉक्स ओफिस पर रिव्यूस अच्छे मिलने के बाद कमा सकती है लगबग 130 से 140 करोड रुपे आपके हिसाब से दोस्तों इस फिल्म का फर्स्ट डे बॉक्स ओफिस कलेक्शन क्या रहने वाला है आप हमें कमेंट करके जरू बताईएगा और दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि दोस्तों हम लोग यहाँ पर लाते हैं लेटेश्ट फिल्मों के बॉक्स ओफिस कलेक्शन तो चलिए दोस्तों आप अगली फिल्म की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर अगली फिल्म ह जैसा कि बॉक्स ओफिस पर 15 दिन पूरे हो चुके हैं। बताया दोस्तों आपको कि इस फिल्म को पाज जुन को आल और इंडिया में लगबग 4,700 स्क्रेंज पर लगा आ गया था। और इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन काफी बंपर ओपनिंग ली थी। जी हाँ दोस्तों आपको बता दे कि एक एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि साउथ कोरियन फिल्म और टु माई फादर की ऑफिशियल रिमेक है। अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग टोटल बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने फर्स्ट डे में तो कमाया थी 42 करोड 30 लाख रुपे। वहीं और सिस से दोस्तों इस फिल्म ने कमाया है 65 करोड रुपे। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का जो अपडेटेड बॉक्स ओफिस कलेक्शन आया है वो चुका है 306 करोड रुपे का बताया दोस्तों आपको कि इस फिल्म का जो बजट है वो अभी तक किसी ने भी रि अे एका